नमस्कार लेडिश तर्मरिक पॉडर से महंगा है लेकिन अभी आपको पैकेट खुलने के बाद ही ये पता चल जाएगा कि इन दोनों में बहतर कौन है और किसको इस्तमाल करना चाहिए तो आईए हम देखते हैं मैंने इस पैकेट को खोल दिया है जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं तर्मरिक पॉडर का कलर कुछ ज़्यादा ही डार्क है और आसेरवाद का थोड़ा हलका यलो कलर है लेकिन इन दोनों के ऱवो में बहुत अंतर है अभी मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ तर्मरिक पॉडर जो रवे हैं वह बहुत ही ज़्यादा दानेदार है बारिक पिसेवे नहीं है और नैचुरल कलर नहीं लग रहा है ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ आर्टिफिसियल चीजे मिलाई गई है और नैचुरली हल्दी जो हो है यह ऐसी नहीं होती है तो मुझे टाटा संपन टर्मरिक पॉडर ओरिजनल नहीं लगा जबकि इस कंपनी का फीड भग भी नहीं रही है कि इसकी वज़े से आपको यूज करना काफी इजी हो जाएगा तो मैं इन दोनों में जो बहतर टर्मरिक पॉडर है मुझे ऐसा लगता है कि आसिरवाट टर्मरिक पॉडर ज्यादा बहतर है बेटर दैन टाटा संपन टर्मरिक पॉडर से क्योंकि टा आटा संपन टर्मरिक पॉडर उतना बढ़िया नहीं है और आटिफीसियल लुक में है यदि आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सस्क्राइब करिए थैंक यू